मैं हूँ अमीश देवगन और मेरे साथ इस चुनावी सीजन का सबसे बड़ा जिसे कहते हैं सबसे बड़े मेहमान है यानि एक मेगा एस्क्लूसिफ इंटिव्यू देने के लिए हमारे साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी से में मौधी जी आपका अभिनंदन है न्यूज जाता हुआ देख रहा है खास्तों अपर तेल्गू स्रेट्स में भी वोटिंग है पहले तीन चरण के जो चुनाव हुए है उससे मैं साब देख रहा हूं कि कॉंग्रेस पार्टी कहो या उसके साथी कहो जी सब के सब एक प्रकार से दिशाहिन नजर आते हैं आप देखे आपको कहीं पर भी इंडी आलाइन्स नजर नहीं आएगा वो नेता नहीं तहीं कर पा रहे हैं वो एज़नदा नहीं कर पा रहे हैं उनको लगता है कि मोदी का घोर विरोध, मोदी को गाली गलोच उसी से उनका काम चल जाएगा और वो उसी के आधार पर चुनाव जीतना चाहते हैं कि देश इतना बड़ा देश आज खास करके जुन्नाव जवान बद्दाता है वो यह हमेशा सोचता है कि आखिर कर इतने बड़ा देश इतनी वीवी देता है ऐसा कौन लेता है जिसको समाल पाएगा नाम बताओ इंडी एलाइंस के लोग नाम नहीं बता पा रहे हैं और वो कहते हैं बाद में फिर इतना भी कहते हैं कि मैंने कहीं अगबार में पढ़ा वह कैसी फॉर्मिला ला रहे हैं जिस फॉर्मिला में पाँक साल में पाँक प्रधान मंतरी हैं हर वर्ष एक प्रधान मंतरी हैं अगर हर वर्ष एक प्रधान मंतरी वह लाएंगे जिँ तो आप मुझे बताईए कि देश का क्या होगा आपको गाउं के लोग बढ़िया मेज़ेदार कथा सुनाते हैं कि एक बार दस किसाने खटे हुए और उन्हों पानी अपको निकलेगा पानी मिलेगा तो फिर दसों किसानों कर लोगों सब्सक्राइब निकलेगा तो पांच साल में प्रधान मंत्री इतने बड़े देश को वह समझ भी नहीं पाएंगे लेकिन विपक्ष कहा रहा है कि चार सो पार की पहले मोदी जी बात कर रहे थे अब नहीं कर रहे हैं मैं कल भी बोला हूं जी अब ठीक है कि उनकी चिंता यह है आकि कॉंग्रेस का एजंडा क्या है कि चार सो पार कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे उनका एजंडा नहीं कि वो कितनी सीटे जीतेंगे और कैसे जीतेंगे कि दूसरा मैंने करीपरिम्दृस्तान के एक तीन-चार राज बाकी है कि सभी राज्यों का भ्रह्मन किया है और सभी राज्यों के भ्रह्मन से मैं देख रहा हूं कि यह आंधी है आंधी बड़ी आंधी और चार सो पार बहुत आराम से देश की जनता करने वाली है विपक्स 19-24 में विपक्स के नाते भी विफल गया है जो लोग विपक्स के नाते भी 20 पल गये हो उनको इतना बड़े देश का कारवार कौन देगा लेकिन एक सवाल मन में आता है कि बीजेपी ने 2019 के अंदर 303 सीटे अपने दम पर पाई हिंदी भाशी राजियों में एक तरहां से बहुत बड़ी सीटे भारते अंता पार्टी को में लेकिन इस बार क्या वो रिपीट हो पाएगा और आप देखिए जी भारती जनता पार्टी जो आप इतनी पुरानी सोच के साथ बैठे हुए हो गोवा जी क्या हिंदी भाशी है क्या गुजरात हिंदी भाशी ह महराश्ट्र हिंदी भाशी एक असाम हिंदी हिंदी भाशी है क्या करणाटर का हिंदी भाशी है कि आज भारती जनतापार्टी पूरे देश में है और पूरे देश में मैं कह Alfredிजनता पार्टी हैट्रिक करेगी करेगी और करेगी और ये ये मोदी कहता है इसलिए करेगी जनी देश के 140 करोड़ देश स्वास्चियों ते तैय कर लिया है इसलिए 400 पार होना है और भारतिय जनता पार्टी भी अपने सारे रेकॉर्ड तोड़ेगी और एंडिये भी अपने सारे रेकॉर्ड तोड़ेगी तेल्गू स्टेट्स में आपको लगता है आंध्रा में आंध्रा एंड्रा एंड्रा तेलंगणा इस चुनाव में साउथ सबसे बड़ा सर्प्राइज देगा केरल तमिलाडू पुडिचेरी क करनाट का आंध्रा तेलंगणा सभी में सभी में अइतिहासिक परिवर्तन आपको नजर आएगा और बहुत बड़ी सिद्वी भारती जैनता पार्टी और एंडिये के पक्ष में रहेगी जिए बिलकुर साफ नजर आता है और मैं मानता हूं कि तेलंगणा क्लीन स्विप कर आलएगा जिन राच्जों में पराँजों के चुनाव है ठीक वहां भी कि जहां भारती जैनता पार्टी हैं वह कुर्छ नई सरकार बनेर mıरि अर्छ लिए इन सभी राज्यों में कि सरकार बंणताय आंध्र तेलंगणा मैं भी क्लीन सुण होने वागा है एक मैं पूरदेश घुम रहा हूं चुनाव के लिए एक चीज मैंने देखी इस चुनाव में नरेटिव बार-बार बदले पहले नरेटिव आया रिजरवेशन का फिर आया नरेटिव की बीज़ेपी के लीडर्स के फेक वीडियो चलाए गए नरेटिव बार-बार बदल रह रेटिव एक ही है अब की बार 400 पर नरेटिव भी है लेकिन लेकिन निरॉप रटोब हतास है निरास है जो मुद्दों की तरास में है उनके लिए वार बार वो फ़ोगों को भीचो कि यस में रहे इसलिए उनको लेक्षान आना पड़ रहा है लेकिन वह नीचे तक लोग़ को बात पहुंचा नहीं पा रहे हैं लेकिन उत्तर से जक्षन तक पूरफ से पश्चन तब एक नरेटिव है मोदी जी और यह हमारा इनलेसिस है वो है नरेंज मोदी एक नरेटिव है इस पर आप क्या करना चाहते हैं आप पर बहुत बड़ा प्रेशर है कि आप अपनी तीसर की टर्म में वापस आएं मेरे पर कोई प्रेशर नहीं है देश की जनता का प्यार यही मेरी बहुत बड़ी शक्ति है जी देश की जनता के आश्रवाद यही बहुत मेरी पूंजी है और इसलिए प्रेशर कि मैं देख रहा हूं कि इंडी अलाइंस में है क्योंकि उनकी जी जी केरल में जाकर के ही उन्होंने उनको छुरा भूग दिया खुद चुनाव लड़ गए और मैंने पूरे चुनाव में सबसे तीखी आलोचनाव सबसे तीखी भाषा अगर मैंने कहीं सुनी है तो वो मैंने वाइनाड की सीट पर सुनी है बाइनाड में सुनी है केलल में सुनी है जहाँ कोंग्रेस बद्धी तरीके से और कोंग्रेस factors अपने इंडिया पी के खिरा रहाकार का जो कॉंग्रेस के तीस साल तक और टॉप परिवार के सलाकार रहे हैं उन्होंने कहा है कि यह तय है और उन्होंने निर्णे करके लिया है कि हम राम लगा को फिर से एक बार टैंट में बेज के ही रहेंगे राम लगा को फिर से टैंट में बेज करके ही रहेंगे यह उनके सलाकार ने कहा है यह कॉंग्रेस वालों ने निर्णे किया है और देश को पुरा भरोसा है कि इस प्रकार की करने की इनकी आदत है गोड़ बेंग की राजलिते के लिए कुछ भी करना इनकी आदत है एक सवाल और हम बीहार की धर्ती पे है RJD यहारी लालू जी की पाटी और कॉंग्रेस का अलायन्स है इंडिया अलायन्स देखने को मिल रहा है लालू जी ने मुस्लिम आरख्षन की बात कही है उन्होंने बोला कि मुस्लिम का आरख्षन होना चाहिए क्या देखते आब गंभीर चर्चा करके तैक किया था कि इस देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए बाबा साब अमबेड करके भी विचार बहुत पश्ट रहे हैं कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए पंडित नहरू भी इसी विचार के थे लेकिन उसके बावजुद भी राजनीती और सत्ता की भूख ने इनको इतना नीचे गिरा दिया है पाकिस्तान का मुद्दा एक बार फिर चुनाफ के अंदर आ गया है तिलंगाना के सीम है रिवन त्रेड़ी उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था नहीं हुआ था वो पूछ रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसको देश की सेना के परती नफ्रत का भाव पड़ा हुआ है और इसलिए देश के सेना नायक को उन्होंने एक बार गली पार गुंडा कहा था जिनकी भारत की सेना के परती यह भाव होंगे पाकिस्तान भी सरजिकल स्ट्राइब नहीं हुए ऐसा कहता नहीं है से पाकिस्तान नहीं किया अधिक से पूंगरेश पाकिस्तान में सदन में उनके नेतां ने भाषन किया है इस प्रकार से सिज़कर स्राइड करके जाते हैं exceptionally है पहस जोड़ कर करके बहए चाइब यह उनके भाषन है महां के अगर हमारी बात नहीं माननी है हमारी देश की सेना की बात नहीं माननी है तो वो अपने मित्र पाकिस्टान की लोगों के बात तो सुन लें उनको तो मान लें इस चुनाब में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं औरंग जिब कहा गया महाराष्टर के एक नेता ने एक और पक्षी नेता ने आपको तुगलक का फिर उसके बात आना शाका के आपको बुरा लगता है यूँ आपको गुस्सा आता है इस पर देखिए हम तो कामदार है बेनामदार है और हम कामदार लोग जरम से ही गालिया सुन सुन करके बड़े हुए हैं लोगों के लाते खारते खारते बड़े हैं और इसलिए इन ची कि मैं डेली दो किलो गाली खाता हूं और उसी से मुझे उर्जया मिलती है देकि मेरी एक बहुत पुरानी कवीता है मुझे वियात तो नहीं है लेकर उसका भाव यह था कि मुझे जो पत्थर फैकते हैं मैं उनी पत्थरों से पत्थी बना देता हूं और मैं उसी से उपर कि जितनी घंड उचालेंगे जितना कीचर उचालेंगे कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा एक सवाल आखरी यह है कि मातां और भेनों का आप से विश्येश लगा है कल हम बंगाल का वीडियो देख रहे थे उस बंगाल के वीडियो के अंदर महिलाएं मतलब उनके आँखों मे आशु आ रहे हैं एक इमोशनल कनेक्ट जो है इसको परधान मंत्री जी आप किस तरह से देखते हैं तो कि यह बहुत बड़ा इमोशनल कनेक्ट बहरबानी करके इन मातां और बहनों का ज्वाशिवाद है इसको राजनीति के तरह से मत होगी है एक भावात्मक्विश है और मैं मानता हूं कि मेरे देश का कल्यान करने के लिए मेरी मात्रु शक्ति को एमपावर करना चाहिए त्री शक्ति को एमपावर करना चाहिए नारी शक्ति को बढ़ावा देना चाहिए तो मैं एक बड़ी सद्धा से एक पूजा भाव से काम कर रहा हूं कृपा करके इसको र मेरा उनके लिए कोई मैसेज नहीं है मुझे तो देश के युगां का मैसेज चाहिए मैं देश के युगां की इच्छा अनुसार चलना चाहता हूं ने अभी जो पेंटी-फोटी-जवन का विजन बनाया करी 35 लाख नवजवानों से मैंने फिड़ बैक लिया है और मैं अभी 100 दिन का कारकम बनाया है मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं 125 दिन का बनाओ और मैं 25 दिन जो है उसके लिए देश के युगां को पूछने वाला हूं यह 25 दिन के लिए उनके क्या सुझा है कौन से काम मैं पहले करूं तो मैं इस प्रगारते देश के युगां को उनक लगाता चाहिए यहां को बाट करते हैं अपने अमें समय दिया और आप 100 से ज्यादा रही और रोडशो कर चुके हैं इतनी ऊर्जा आप कहां से लेकर आते हैं बन्य वाजी